नमस्कार दोस्तू क्या आपके बाल जड़ते हैं? क्या आपके बाल तूटते हैं? जी हाँ अगर आपके बाल तूटते हैं या जड़ते हैं तो ये है वो नुस्का जो कि आपके बालों की तूटने जड़ने की समस्यक समाप्त कर देगा साथ ही साथ आपके बालों को एक जबरता शाइन भी देगा दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं भंडार टीवी मैं हूं भंडार टीवी का होश्ट चलिए आए शुरू करते हैं आज का नुस्खा लेकिन इस वीडियो को शुरू करने इस पहले जैसे मेरी हर बार की तरह आपसे रिक्वेस्ट रहे थी कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तो तो अभी कभी सब्सक्राइब करें इस चैनल को सब्सक्राइब करने बिलकुल मुफ्त है सब्सक्राइब करें उसके बाजू के बेल आइकोन को दबाईए ताकि आप हमारी इस प्रकार की नई और इंट्रेस्टिंग वीडियोज मिस्ता कर पाएं आप देख करके समझ नहीं पा रहे होंगे कि ये जो नुस्खा मेंने बनाया है ये क्या नुस्खा है ये अभी आपको पता चलने वाला है इस वीडियो में मैं आपको बता तो ये जो नुस्खा है दोस्तो ये बहुत ही इफेक्टिव है ये जो नुस्खा अभी आपके सामने आप देख रहे हैं ये जो नुस्खा है ये बना हुआ है दो चीजों से वो दो चीजे क्या है आपको भी पता चलेंगी ये नुस्खा बालों के जड़ने के समस्या रूसी के समस्या अगर आपके बाल तूटते हैं और आपके बालों को शाइन देने में बहुती ज्यादा कार करें दोस्तों यह बहुती इसली आप बना सकते हैं तो चलिए आपका ज्यादा टाइम ना लेती हुए मैं इस वीडियो को शुरू करता हैं तो दोस्तों यह जो नुस्खां बनाने वाले हैं बहुती आसान हैं बहुती इसली बनेगा औ सबसे पहली चीज आपको यहां नारियल का तेल लेना होगा आपको क्या करना होगा कि आपको इस प्रकार से नारियल काड़े ले लेना है और लंल ध्यान रखिए लगभग आपको दो चमच के आसप 스पास ले लेना है अभी मैं आपको बताऊंगा इसकी exact मात्रा यहां मैंने अभी दो चमश ले लिये हैं लेकिन अभी आपको मैं बताने वाला हूं बिल्कुल exact मात्रा वो मात्रा ऐसी है दोस्तों कि अभी इसके बाद जो हम चीज इस्तेमाल करने वाले हैं उस चीज का दुगना आपको नारियल मैं सभी जानते हैं तो सबसे पहले मैं नीवू को काट लेता हूं नीवू कट चुका है अब हमें इसका प्रयोग करना है यहां पर यहां हमने जैसे कि लगभग दो चमश इसका प्रयोग किया तो लगभग हमें यहां एक नीवू डालना होगा एक या फिर आप आधा नीव स्क्राइब लिया है लगभग ऑँ कि अव है अब यह इस प्रकाश से ले बात आपको डाल लेने हैं और LA और इससी अच्छी तरीके से मिलाना है और कैसे लगाना है और यह जो नुशका है यह बहुत कार कर रहेगा आपके बालों को शाइन भी देने के लिए साथी साथ ये नुस्का आपके बाल जढने के समस्या भी दूर करेगा ये नुस्का बहुत ही effective रहेगा सिर्फ इसका प्रयोग आपको एक महिने तक करके देखना है और आप result अपने सामने देखेंगे दोस्तों ये बहुत effective नुस्का आप इसका प्रयोग ज़रूर करें तो चली इस प्रकास से आप अच्छी तरीके से मिला लीजेगा जैसे कि मैं मिला रहा हूँ तो आपको इस प्रकास से मिलाने के बाद इसे कैसे प्रयोग करना ये जान लेते हैं तो ये जो नुस्खा है हमारा बन के तैयार हो चुका है अब इसे प्रयोग कैसे करना है चली जानते हैं इसका प्रयोग आपको अपने सर की जड़ो पे करना है जी हां आपको अपने सर की जड़ो पे अच्छी तरीके से इसकी मसाज करनी है क्योंकि अगर आप मसाज करेंगे दोस्तो तभी आपको अच्छी result मिल सकते हैं पूरे जड़ में लगना चाहिए यह आपके बालों को shine भी देदेगा सारी टूटने गिरने की समस्ता समाप्त हो जाएगी दोस्तो यह बहुत ही effective नुस्का है आप इसका प्रयोग ज़रूर करें यह बहुत ही जबर्दर सा लाप देने वाला है यह नुसका बहुत ही easily आप इसका प्रयोग भी कर सकते हैं तो आप इसका प्रयोग करें और मुझे comment करके ज़रूर बताईगा तो दोस्तो यह थी हमारी आज के जानकरी simple सी छोटी सी जानकरी अगर आपको अच्छी लगए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी साथ उसके बाजू के बैल आइकन को तपा लीजी ताकि आप इस प्रकार के हमारी नए वीडियो मिस न कर पाएं मिलता हूँ आपसे दूसरे वीडियो में दोस्तों किसी और नए इंटरेस्टिंग नुसके के साथ आप लोगों के हेल्थ के लिए तब तक के लिए नमस्कार